हेलो दोस्तों और नमस्कार। आज 11 बजे हमारे प्राइम मिनिस्टर PM Modi ji ने NEP पे यानी कि National Education policy पे एक पूरी कॉन्फ्रेंस की, पूरा एक वेबिनार किया, मतलब अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के साथ और बड़े-बड़े मिनिस्टर्स के साथ, mhrd मिनिस्टर के साथ, और उसमें वो खुद थे।
जब इंस्टीट्यूशंस और इंफ्रास्ट्रक्चर में
और उन्होंने कुछ 10 मेन पॉइंट्स को हाईलाइट किया।
ये reforms रिफ्लेक्ट होंगे।
वो पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाऊंगा। और उनका मेन, आप देखो हमें क्यों समझना है, जो मोदी जी हैं उनका हमें व्यू पॉइंट हमें क्यों समझना है। देखो वो व्यू पॉइंट समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि देखो वो सेम व्यू हमारे ऊपर आगे जाके एक एज अ रूल काम करेगा। मतलब वो जो आज उन्होंने बोला है, जो डिसाइड हुआ है, जो पॉइंट्स डिसाइड हुए हैं, इसका मतलब मेन उनका फंक्शन कहीं ना कहीं मेन उनका टारगेट होगा उन सब चीज़ों को क्लियर करने का। तो वो 10 पॉइंट्स, आपकी 10 मेन बड़ी-बड़ी चीज़ें क्या है वो मैं आपको पहले बताता हूं। सबसे पहला पॉइंट उनका ये था कि देखो क्या होता था, आज से आज से 5 साल पहले ले लेते हैं, 10 साल पहले क्या ले लेते हैं, लोगों को लगता था कि 4-5 फील्ड ही बहुत मेन है और वहीं जाना सबसे बेस्ट रहता है। जैसे आईएएस हो गया आर्ट्स वालों के लिए, कॉमर्स वालों के लिए सीएस हो गया, सीए हो गया, और साइंस वालों के लिए या तो मेडिकल में आप जाएंगे, या तो आप मेडिकल की फील्ड में चलेगा, या फिर आप इंजीनियरिंग में चलेगा। सारे या तो डॉक्टर बनना चाहते हैं, या इंजीनियर बनना चाहते हैं, सीए बनना चाहते हैं, या आई आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हैं। बट क्या होता है कि हम लोग क्या देखते हैं कि वहां यार जरूरत कम है। वहां क्या है, आप सबसे पहला अगर पॉइंट समझें तो वहां दिन भर में आपके कहते हैं कि हम कितने लोग जो है जिनको पूरी डेली लाइफ में डॉक्टर की जरूरत पड़ती है, वंस इन अ वीक। और अगर हम ध्यान से सोचें तो पुलिस, आपकी मशीनरी रिपेयर करने वाले, क्योंकि मशीन की तो जो आप जानते हो कि मशीन की रिक्वायरमेंट हर दिन होती है, हर जगह हम क्या किस चीज़ की ज़रूरत होती है, हमें कपड़ों की ज़रूरत होती है, हर वक्त हमें कहीं ना कहीं किसी ड्राइवर की या फिर किसी ना कहीं नहीं प्लम्बर की ज़रूरत होती है। तो क्या होता है, स्किल की तरफ उस तरफ कोई ध्यान ही नहीं देता। हमें ऐसा लगता है कि उनकी जॉब बहुत ही लो लेवल है, उनका प्राइस स्टैक कम होगा, बट ऐसा नहीं है। अगर आज भी आप एक ऐप्स उठा के देखें तो उनका मिनिमम एक आवर का चार्ज 500 से लेके 1000 रुपीस तक है। और अगर वो दिन का एक घंटा भी काम करता है और 30 दिन का 30,000 भी कमाता है, तो ये एवरेज मैं आपको बता रहा हूं सैलरी किसी इंजीनियर से ज्यादा होती है। पर लोग इतना उसको डीपली कभी देखा नहीं, एनालाइज नहीं किया लोगों ने कि देखो जो आपकी लो मेंटेनेंस जॉब्स है, जो आपकी ब्लू कॉलर जॉब नहीं है, उनके अंदर भी पैसा है, उनके अंदर भी इज्जत है, रिस्पेक्ट है। अब आपको किसी को कॉल करने के लिए प्लम्बर की या फिर किसी इलेक्ट्रिशियन की जरूरत है तो आपको उसे कॉल करना पड़ता है और प्लीज बोलना पड़ता है कि जल्दी हमारे यहाँ। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं उनके लिए भी सोर्स है, कहीं ना कहीं उनका भी हाथ का काम है जिसकी हमें ज़रूरत है। बट क्या होता है कि हम उनको ऐसे एक रिस्पेक्टफुल नज़र से देखते नहीं थे। उसके लिए कहीं ना कहीं हमारे जिम्मेदार पेरेंट्स और टीचर्स हैं जो कहते हैं कि कहीं ना कहीं डॉक्टर ही बनना अच्छा है, कहीं ना कहीं आईएएस बनना ही अच्छा है और कहीं ना कहीं इंजीनियर बनना अच्छा है। पर आप देखो ना कि उनकी रिक्वायरमेंट से कहीं ज़्यादा रिक्वायरमेंट स्किलफुल लोगों की है जो आपकी डेली लाइफ में स्किल की ज़रूरत रखते हैं। तो इसलिए याद रखना, जो उन्होंने पहला पॉइंट बोला, उन्होंने बोला कि अपनी स्किल को डेवलप करो, बजाय ये कि आप भेड़ चाल चल रहे हो, बट आप एक ही लाइन में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो कि हाँ यार मैं सिर्फ डॉक्टर बना है तो डॉक्टर ही बनना है मुझे। आप ये देखो ना मेरे अंदर टैलेंट क्या है, क्या पता मैं बहुत अच्छा एक म्यूजिशियन बन सकता हूँ, क्या मैं बहुत अच्छा क्या आर्टिस्ट बन सकता हूँ। तो ये जॉब्स भी इनके अंदर भी आगे जाके फ्यूचर्स है। तो जाहिर सी बात है, तो पहला उनका मेन मोटिव था कि आपकी देश जो जितना भी हमारी पूरी कंट्री है वो स्किलफुल बने, ना कि सिर्फ रट्टे मारने वाली एक सिर्फ मशीन बने और सिर्फ पेपर बार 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 देती जाए इंजीनियरिंग का क्या या फिर डॉक्टर का, उन्हें उसी लाइन में जाना है, बट ऐसा नहीं है। सेकंड उन्होंने मेन पॉइंट बात रखी टीचर्स को लेके। देखो उन्होंने टीचर्स को लेके ये बोला, ये उन्होंने सलाह भी दी या टीचर्स से बोला भी कि आप नेशन जो होता है उसे बिल्ड करने के लिए जिम्मेदार होते हो। मतलब पूरे के पूरे Education सिस्टम को मेनली कौन चलाता है? एक टीचर। अगर टीचर हमेशा रट्टा मारने पे या टीचर जो है क्यूरियोसिटी पे ना ध्यान देते हुए आपको बोलेगा नहीं यही मेथड आपको करना है और आपको इसी तरीके से लाइफ में आगे चलता है, तो बच्चा भी बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड जाता है। बच्चा कभी सोच भी नहीं पाता कि हाँ यार और भी फील्ड्स हैं, और भी मैं अपना दिमाग लगा सकता हूँ, कुछ मैं नया बना सकता हूँ। तो कहीं ना कहीं टीचर को सेकेंड उन्होंने एड्रेस किया कि अब टीचर को अपना चेंज करने का टाइम आ चुका है, अपने आप को अपडेट करने का टाइम आ चुका है, अपने आप को और नॉलेजफुल बनाने का टाइम हो चुका है। अब टीचर भी आपको ऐसा चाहिए जो क्या हो खुद ब खुद अपडेट रहे रोज, जिसके बारे जिसको पता हो कि अब क्या हो रहा है इंडिया में, क्या हो रहा है पूरे वर्ल्ड में, कौन सी नई टेक्नोलॉजी है, कौन सी पुरानी थ्योरी, कौन सी नई थ्योरी है। तो उस हिसाब से टीचर को भी एक उन्होंने सलाह दी। थर्ड पॉइंट उन्होंने कवर किया स्कूल्स और कॉलेजेस के लिए। उन्होंने स्कूल्स और कॉलेजेस को भी सेम एक चीज बोली कि आप लोग जितना जल्दी अपडेट होंगे, देखो अगर आप नेगेटिविटी फैलाएंगे, अगर आप बोलेंगे अच्छा इसको ग्राउंड लेवल पे आने में टाइम लगेगा, तो टाइम लगता रहेगा। पर अगर एक पर्सनल बंदा, एक सिंगल इंडिविजुअल अपनी तरफ से क्या करेगा, एक थोड़ी सी कोशिश करेगा, थोड़ा सा एफर्ट करेगा, तो क्या होगा, अगर सबका थोड़ा थोड़ा एफर्ट रहेगा तो ये पॉलिसी जल्दी आ पाएगी, within one year, within half year, और हो सकता है कि एक महीने में भी आ जाए, डिपेंड करता है आप लोग कितने ज्यादा अवेयर हैं। तो प्लीज एक बीच में ही मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो जरूर आप फॉरवर्ड करें अपने टीचर को, अपने पेरेंट्स को, और अपने जो आपके क्लासमेट्स हैं, जो आपके कलीग्स हैं, उन सबको आप सेंड करें और बोले कि आप भी एक चेंज लाओ, बच्चों को अवेयर करो, क्योंकि उनका फोर्थ जो पॉइंट है वो थर्ड पॉइंट से बड़ा ही लिंक है। उन्होंने बोला कि आपको अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी, मतलब हमें बात करनी पड़ेगी, हमें आपस में डिस्कशन करना पड़ेगा कि क्या पॉजिटिव पॉइंट्स है, क्या नेगेटिव पॉइंट्स है, पर हम जितना आपस में बात करेंगे उतना ज्यादा लोग अवेयर होंगे। तो इसीलिए याद रखना कि आप लोगों को मेन अब काम स्टार्ट करना है कि क्या है इसके प्रोज को, क्या है इसके कॉन्स, मतलब क्या इसके मेरिट्स हैं, क्या इसके डीमेरिट्स हैं, मतलब हर चीज को आपको कवर करके चलना है कि हाँ यार इससे कुछ बड़ा इंप्लीमेंटेशन आने वाला है। तो अब उन्होंने फिफ्थ चीज पे जो फोकस किया वो उन्होंने कहा कि अब हमें डिजिटल लर्निंग की तरफ, यानी कि कोडिंग, कंप्यूटराइजेशन के बेसिक कंप्यूटराइजेशन सबको मिले।
उस पर ध्यान दिया गया कि कंप्यूटर जो आप जो है कंप्यूटर की, क्योंकि आपको जानते हो कंप्यूटर हो गए, मोबाइल्स हो गए, या फिर कोई भी वेबसाइट हो गई, आप इन सब की हमें ज़रूरत हमेशा पड़ती है। और इसके लिए कोडर आपका हमेशा होता है जो उसको मैन्युफैक्चर करता है, उस सॉफ्टवेयर को बनाता है, और एक हार्डवेयर आपका होता है। तो आप अगर हार्डवेयर चलाना सीख रहे हो या फिर हार्डवेयर आपको सही करना आ रहा है या हार्डवेयर के बारे में प्रॉपर नॉलेज है या फिर आपको सॉफ्टवेयर के बारे में नॉलेज है, कहीं ना कहीं दोनों का एक कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा काम आता है। तो उन्होंने फिफ्थ पॉइंट इस बात पे किया। सिक्स्थ उन्होंने बोला कि सिक्स्थ अब सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उन्होंने बोला लैंग्वेज के ऊपर कि जब क्या होता है कि अगर बच्चा है क्या, अब होता यह है कि अब बच्चा छोटा है, बच्चा अभी दो तीन साल का है, हम स्टार्टिंग से ही उसको इंग्लिश बुलाने की कोशिश करते हैं। अब ये नहीं समझते कि हम लोग आपस में हिंदी में बात करते हैं, आपस के लोग जो हैं आस पड़ोस के लोग हैं वो हिंदी में बात करते हैं या दूसरे बच्चे हिंदी में बात कर रहे हैं, और हम इससे कोशिश कर रहे हैं इंग्लिश बुलवाने की। अब होता क्या, इंग्लिश बुलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ग्लोबल लैंग्वेज है, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि आप बच्चे का माइंड डाइवर्ट कर रहे हो, बचपन से उसका माइंड डाइवर्ट कर रहे हो। पर अगर आप सिर्फ हिंदी में बात करो उससे या फिर अपनी मदर टंग लैंग्वेज में बात करो, जैसे आप मराठी में बात करते हो, महाराष्ट्र में रहते हो, आप गुजराती में बात करते हो, या फिर आप आप केरला में रहते हो तो वहां की लैंग्वेज में बात करते हो। बट होता क्या है कि अगर आप उसी लैंग्वेज में बच्चे को समझाने की कोशिश करें, अगर आप ये बोले कि this is TV, this is TV बोलने का मतलब ये है कि आप बता रहे हो कि ये टीवी है, पर आप सिंपली अगर आप देखो तो यहां पर आप क्या कर रहे हो, उसके दिमाग में दो लैंग्वेजेस को मिक्स कर रहे हो। आप हिंदी के साथ साथ आप उसको इंग्लिश की नॉलेज सेम टाइम पे देना चाह रहे हो, पर अभी तक उसने हिंदी भी अच्छे से क्रैप नहीं की है। इससे बचपन से ही बच्चे की आदत पड़ती है बस चीजों को रट्टा मारने की। इसलिए क्या होता है कि अगर आप कोई भी टीवी बता रहे हो कि अगर ये टीवी है तो उसे हिंदी में ही बताओ, और टीचर्स भी उसे हिंदी में ही एक्सप्लेन करें, उससे होगा क्या कि उसकी थिंकिंग स्किल बढ़ेगी एक ही लैंग्वेज में। फिर बाद में जाके फिफ्थ क्लास के बाद, थर्ड क्लास के बाद उसे और आप दूसरी लैंग्वेज करवा सकते हो। पर उन्होंने बोला, स्कूल्स को स्ट्रिक्टली बोला है कि आप कोशिश करो कि उसे जिस लैंग्वेज में वो मदर टंग लैंग्वेज में, अगर वो इवन राजस्थान का है और वो मारवाड़ी में बात कर रहा है तो मारवाड़ी में ही वो अपनी बाकी मैथ्स को और इन सबको सीखे। मतलब स्कूल में टीचर उससे उसी लैंग्वेज में सेम बात कर रही है ताकि वो और ज़्यादा ग्रो कर पाए। तो इससे क्या होगा कि वो रट्टा नहीं मारेगा कि अच्छा इसको दिस टीवी बोलते हैं, ये बोलते हैं, मतलब वो डायरेक्ट रट्टा नहीं मारेगा, वो समझने की कोशिश करेगा। तो आई होप आपको सिक्स्थ पॉइंट क्लियर हुआ होगा। अब सेवेंथ पॉइंट उन्होंने इस बात पे बोला कि अगर, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में पहले भी बताया था, मल्टीपल एग्जिट एंड एंट्रीज, इसका मतलब क्या होता है कि देखो अगर आप फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजर रहे हो या फिर आप क्या है एक कोर्स से दूसरे कोर्स में शिफ्ट करना चाहते हो, अब एक कोर्स में आपने अपना टाइम लगा दिया, मतलब एक साल लगा दिया, दो साल लगा दिया, पर आपको उसका कुछ मिला नहीं रिवॉर्ड। उसकी जगह क्या कराया है कि आप जैसे ही अगर एक साल कंप्लीट भी कर लेते हो एक कोर्स में जिसमें आपको पसंद भी नहीं आ रहा, पर फिर भी आपको उसका डिप्लोमा या फिर उसका सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा।
उससे क्या होगा कि कम से कम आप आगे जाके ये बता सकते हो कि मैंने ये दो साल वेस्ट नहीं किए, मैं अपनी डिग्री में उसे बता सकता हूं कि मैंने दो साल ये पढ़ा, मुझे अच्छा नहीं लगा, मैं अपने आप को चेंज कर लिया, मैंने वो दो साल अपने वेस्ट नहीं किया। या फिर मैंने उन दो सालों में जो है काम किया था तो मेरी क्या हो गया, गैप आ गया। कई बार क्या होता है कि हम इंजीनियरिंग करते हैं, दो साल पढ़ते हैं, फिर थोड़ा गैप हो जाता है, हम कहीं वर्क करना शुरू करते हैं, अपनी खुद की अर्निंग स्टार्ट करते हैं, तो वो आपका जो पीरियड है जब आप काम करते हो तो वो आपका वेस्ट नहीं होगा। दोबारा आप सेम लेवल से, जैसे आपने सेकंड ईयर में छोड़ा तो सेकंड ईयर से ही आप स्टार्ट करोगे। तो ये कहीं ना कहीं सेवन पॉइंट थी, पॉइंट था मेन मोदी जी का। अब आते हैं एट पॉइंट की तरफ। तो एट पॉइंट उन्होंने बोला कि हमें हमेशा से एक चीज पे ध्यान देना है, वो है अपने आप को। क्या होता है कि हम लोग अब ये जो वर्ल्ड है, ये अब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, इसके अंदर क्या है कि हम एक ही चीज पे स्ट्रिक्ट नहीं है कि हाँ यार मैं पूरी लाइफ अगर बैंक में हूं तो बैंक वाली जॉब ही करूंगा। अब हमारी देखो रोज हमें नया देखने को मिलता है। पहले क्या होता था कि आज से दस साल पहले फोन नहीं था, लोगों को पता नहीं था कि इंजॉयमेंट भी कोई चीज होती है, दुनिया देखना भी कोई चीज होती है, या फिर लोग सिर्फ क्या होता था एक ही पूरी जिंदगी, मतलब पूरे चालीस चालीस पचास पचास साल वो एक ही काम करते रहते हैं। मान लो कोई बैंकर है तो वो बैंक में ही काम करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, उसकी पूरी लाइफ निकल गई। पर अब ऐसा टाइम आ चुका है कि हम लोग बहुत ज़्यादा स्विच करेंगे, एक जॉब से दूसरी जॉब में भी स्विच करेंगे। तो इसके इसके लिए हमें सबसे मेन चीज़ अपने दिमाग में रखनी है कि यार हमेशा अपने आप को अपडेट रखें कि अगर आपकी एज कोई भी हो, इवन अगर आप सिक्सटी प्लस भी हो, तो आप कोशिश करो कि यार मैं कोई नई चीज़ सीख रहा हूं, मैं नया स्किल अपने अंदर ऐड कर रहा हूं। तो ये उनका कहीं ना कहीं सेवन पॉइंट था। अब आते हैं भैया एट पॉइंट पे। तो एट पॉइंट पे उन्होंने एक चीज बहुत अच्छे से बताई कि अब जो है रिलीजन के ऊपर भेदभाव खत्म करना पड़ेगा। पर अब ये टाइम आ चुका है, मतलब मे बी वो एक तरफ फोकस ये दे रहे हैं कि अब एट पॉइंट में अपने कि अब होगा ये कि अब जो रिजर्वेशंस हैं, जो स्टूडेंट के लेके रिजर्वेशन है कि ये एससी है, एसटी है, ओबीसी है, जनरल है, मुस्लिम है, जैन है, बुद्ध है, उसके हिसाब से मुझे लगता है कि इन फ्यूचर आपको चार पांच सालों में मुझे कहीं ना कहीं ये लगा कि वो ये बोलना चाहते हैं कि यार रिलीजन के बेस पे किसी को जज मत करो कि अगर ये इसका रिलीजन ये है तो ये यही करेगा। नहीं, ऐसा खत्म किया गया है। अब एक चीज होगी कि सब अपना पढ़ेंगे, सब अपनी अपनी Education लेंगे और अपने ब्रेन के हिसाब से एक जॉब लेंगे। ये नहीं कि यहां पर ये रिजर्वेशन है। मान लो कि एक इंजीनियरिंग कॉलेज में दस रिजर्वेशन है एससी के लिए और एससी वो करना ही नहीं चाहते, तो क्या होता था उन्हें जबरदस्ती भैया जिसका पहले नाम आया उसको डाल दिया गया इंजीनियरिंग कॉलेज में। तो उससे हुआ गया चलो यार आ गया नाम हमारा, अब कर ही लेते हैं इंजीनियरिंग। उनका मेन मोटिव भी नहीं है इंजीनियरिंग करने का, बट क्या है क्योंकि उनके लिए रिजर्वेशन है, उन्हें फ्री में वो सीट मिल रही है, चाहे उनके मार्क्स नेगेटिव आए, एंट्रेंस में उनके मार्क्स जीरो भी आए, कई बार तो उस केस में भी उन लोगों ने एससीओ को, जो एससी होते हैं, एसटी होते हैं, उनको रिजर्वेशन वहां दी है और उनका मन भी नहीं है करने का। तो ये क्या चीज़ है? इसलिए उन लोगों ने अभी हमारे जो इंडिया ये चाहती है कि सारे एक इक्वल लेवल पे हों और सबको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। तो ये एट्थ पॉइंट आपका सबसे मेन था। अब आते हैं नाइन पॉइंट की तरफ कि नाइन पॉइंट में उन्होंने किस चीज़ को एड्रेस किया। तो नाइन पॉइंट में उन चीज़ उन्होंने एड्रेस किया है बड़ी बड़ी, मतलब एक तरीके से नाइन पॉइंट इन्विटेशन है कि अब आप चाहो जितनी भी फॉरेन यूनिवर्सिटीज है, जितने भी फॉरेन यूनिवर्सिटीज है, वो चाहें तो आराम से आके इंडिया में अपना सेटअप बिठा सकती हैं, अपना एक कॉलेज खोल सकती हैं, जिससे क्या होगा इंडिया के कॉलेजेस में और जो फॉरेन के कॉलेजेस है, जो अब्रॉड के कॉलेज है, वो सारे के बीच में कंपटीशन होगा। जब उनका लेवल यहाँ होगा तो इंडिया का भी जो लेवल है वो ऊपर बढ़ाएंगे कॉलेजेस। उससे क्या होगा, एक कंपटीशन होगा, हेल्दी कंपटीशन। उस कंपटीशन की वजह से फायदा क्या होगा स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट को यह फायदा होगा कि उन्हें दोनों तरफ से अच्छी क्या मिलेगी। अगर इन लोगों ने अपना एक्सपेरिमेंट लेवल यहां ले गए तो इंडिया भी अपना एक्सपेरिमेंट लेवल यहां लेके जाएगा। तो ये क्या होगा कि उन्होंने इनवाइट किया है नाइन्थ पॉइंट में बाहर की अलग-अलग यूनिवर्सिटीज को, बाहर के अलग-अलग कॉलेजेस को कि आओ यहां अपना सेटअप बिठाओ और हमारे बच्चों को गाइडेंस दो। अब बच्चा यहां छोड़ के, यहां को छोड़ के, मतलब इंडिया को छोड़ के कहीं बाहर ना जाए। और लास्ट उन्होंने पॉइंट जो है टेंथ पॉइंट जो सबसे मेन है वो है प्रैक्टिकल लर्निंग पे ध्यान दिया है। मतलब नो रटा, ज्यादा बुक्स नहीं, और जो हमारे स्कूल में ऐसे ही प्रैक्टिकल का लैब ऐसे ही रटाने में लगा देते थे, अब प्रैक्टिकल पे प्रॉपर टाइम दिया जाएगा, स्पोर्ट्स पे प्रॉपर टाइम दिया जाएगा। रोज स्पोर्ट्स होना जरूरी है, रोज स्पोर्ट्स होना जरूरी है। इस सब चीजों पे टाइम, और मोदी जी ने बोला है कि इन सब चीज़ों को आपको टाइम देना ही पड़ेगा। तो ये कुछ दस पॉइंट्स थे जिनको आप चाहे तो लिख भी सकते हैं और चाहें तो आप इनको खुद भी लोगों को बता सकते हैं कि हम क्या क्या कर सकते हैं। और बाकी अगर आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगी हो, मतलब आपको मैं पॉइंट समझाने में कामयाब रहा हूं, तो प्लीज़ इसको क्या करो, अपने अपने जो भी दोस्त हैं, अपने अपने फ्रेंड्स हैं या आपके रिलेटिव्स हैं, उनको सेंड करो कि यार अपने बच्चों को अभी से ही प्रिपेयर कर दो कि अब फ्यूचर जो है, अब आप वाला फ्यूचर नहीं होगा जो आप जैसा जी लिए जी लिए पेरेंट्स, और अब हम अपना फ्यूचर खुद डिसाइड करेंगे और खुद चूज करेंगे कि हमें किस लाइन में जाना है, बजाय कि यार भेड़ चाल के हम चलेंगे। आने वाले टाइम में मैं और भी आपको इसी टॉपिक के ऊपर और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
साथियों, जब इंस्टीट्यूशंस और इंफ्रास्ट्रक्चर में ये reforms रिफ्लेक्ट होंगे, तभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अधिक प्रभावी और त्वरित गति से इंप्लीमेंट किया जा सकेगा।
आज समय की मांग है कि इनोवेशन और एडप्शन की जो वैल्यूज हम समाज में निर्मित करना चाहते हैं, वो खुद हमारे देश के इंस्टीट्यूशन से शुरू होनी चाहिए और जिसका नेतृत्व आप सबके पास है। जब हम Education और विशेष हायर Education को एम्पावर्ड सोसाइटी के निर्माता के रूप में खड़ा करना चाहते हैं, तो इसके लिए हायर Education इंस्टीट्यूशंस को भी एम्पावर करना जरूरी है। और मैं जानता हूं, जैसे ही इंस्टीट्यूशंस को एम्पावर करने की बात आती है, तो उसके साथ ही एक और शब्द चला आता है, और वो शब्द आप भली भांति जानते हैं। वो शब्द क्या है? ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी। आप भी जानते हैं कि ऑटोनॉमी को लेकर हमारे यहां दो तरह के मत पूरे देश में प्रवर्तमान है। एक कहता है कि सब कुछ सरकारी नियंत्रण से पूरी शक्ति से चलना चाहिए, तो दूसरा कहता है कि सभी संस्थानों को बाय डिफॉल्ट ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए। पहली अप्रोच में नॉन गवर्नमेंट संस्थानों के प्रति मिसट्रस्ट दिखता है, तो दूसरी अप्रोच में ऑटोनॉमी को एंटाइटलमेंट के रूप में भी ट्रीट किया जाता है। गुड क्वालिटी Education का रास्ता इन दोनों के बीच में से ही निकलता है, दोनों मतों के मध्य से ही निकलता है। जो संस्थान क्वालिटी Education के लिए ज्यादा काम करे, उसको ज्यादा फ्रीडम से रिवॉर्ड किया जाना चाहिए। इससे क्वालिटी को एनकरेजमेंट मिलेगा और सबको ग्रो करने के लिए इंसेंटिव भी मिलेगा। National Education policy, राष्ट्रीय शिक्षा नीति आने से पहले हाल के वर्षों में आपने भी देखा है कि कैसे हमारी सरकार ने अनेकों अनेकों इंस्टीट्यूशंस को ऑटोनॉमी देने की पहल की है। मुझे उम्मीद है राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जैसे जैसे विस्तार होगा, शिक्षा संस्थानों को ऑटोनॉमी की प्रक्रिया भी और तेज होगी।